नमस्कार, आप देख रहे हैं CWB Hindi news.
मंत्रिमंडल विस्तार से अनिल विज नाराज, एक मंत्रालय लेकर कमल गुप्ता को दे रहे हैं मुख्यमंत्री। असंतोष के कारण शपथ ग्रहण में भी नहीं पहुँचे। हरियाणा मंत्रिमंडल विस्तार के बाद सरकार में सियासी भूचाल आ गया है। विस्तार से नाराजगी के कारण गृह मंत्री अनिल विज दोनों नए मंत्रियों के शपथ ग्रहण समारोह में नहीं पहुँचे थे। नाराजगी का बड़ा कारण यह है कि अनिल विज से शहरी स्थानीय निकाय जैसा महत्वपूर्ण विभाग छीनकर पहली बार मंत्री बने कमल गुप्ता को सौंप दिया है। यह विभाग फ़िलहाल गृह मंत्री अनिल विज के पास है। उधर देवेंद्र बबली बुधवार को जजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अजय सिंह चौटाला को मिलने सिरसा स्थित आवास पर पहुँचे। उन्हें पंचायत एवं विकास के साथ आर्कियोलॉजी एवं म्यूज़ियम विभाग दिया गया है। सीएम के पास करीब सत्रह और डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला के पास करीब नौ विभाग हैं। वहीं अनिल विज के पास भी पाँच विभाग हैं। सीएम और विज के रिश्ते पहले से ही ज़्यादा मधुर नहीं है। सीआईडी को लेकर भी सीएम और गृह मंत्री के बीच काफ़ी समय तक अनबन रही है। हरियाणा में बढ़ता कोरोना का खतरा, नाइट कर्फ्यू बेअसर, चार दिन में सामने आए तीन सौ तिरानवे नए मरीज़, वहीं राज्य में अब छह सौ सत्ताईस एक्टिव केस। हरियाणा में कोरोना और ओमिक्रॉन वेरिएंट का खतरा बढ़ता जा रहा है। हालाँकि बढ़ते मामलों को देखते हुए सरकार ने नाइट कर्फ्यू रात्रि ग्यारह बजे से लेकर सुबह पाँच बजे तक लगाया है, लेकिन यह बेअसर साबित हो रहा है। पच्चीस दिसंबर रात से नाइट कर्फ्यू लागू हो गया था, बावजूद इसके कोरोना के केस बढ़ रहे हैं। पच्चीस से अट्ठाईस दिसंबर तक तीन सौ तिरानवे नए केस सामने आए हैं। मंगलवार को प्रदेश में एक सौ छब्बीस नए केस आए थे, इसमें दो ओमिक्रॉन के मामले भी शामिल हैं। प्रदेश में बुधवार तक कोरोना के कुल छह सौ सत्ताईस केस एक्टिव हैं, जिसमें से चार सौ चौवालीस पॉजिटिव केस होम आइसोलेट हैं। वहीं दूसरी ओर प्रदेश में अब तक कुल चौदह ओमिक्रॉन के केस मिल चुके हैं, जिसमें से सात ओमिक्रॉन के केस डिस्चार्ज भी हो चुके हैं। नए साल का शीतलहर से स्वागत करेगा हरियाणा का मौसम। नव वर्ष में शीतलहर से मौसम स्वागत करेगा। जनवरी के पहले सप्ताह के लिए भारत मौसम विज्ञान विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। सिर्फ़ शीतलहर ही नहीं, बल्कि गहरा कोहरा भी पड़ सकता है, जो वाहनों की रफ्तार को कम करने का काम करेगा। इसके साथ ही दिसंबर जाते जाते भी ठंड देकर जाएगा। इस दौरान कोहरा और शीतलहर दोनों का लोगों का सामना करना पड़ेगा। यह स्थिति पूरे हरियाणा में सामने आएगी। जनवरी का पहला सप्ताह ठंड लेकर आएगा। इस दौरान येलो अलर्ट भी दिया गया है। शीतलहर चलने की संभावना है। हालाँकि दिन का तापमान अधिक नहीं गिरेगा। दिन के समय आसमान साफ़ रहने की उम्मीद है, जिससे लोगों को राहत मिलेगी। इसके साथ ही प्रदेश में उत्तर पूर्व की ओर हवाएँ चलेंगी, जो रात्रि तापमान को प्रभावित करेंगी। अनिल विज की नाराज़गी के बावजूद शहरी निकाय कमल गुप्ता को सीएम ने अपने कोटे से हाउसिंग विभाग भी दिया। बबली को पंचायत मंत्रालय तो वहीं धानक भी हुए पावरफुल। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने गृह मंत्री अनिल विज की नाराज़गी को दरकिनार करते हुए उनसे शहरी निकाय विभाग वापस लेकर नए मंत्री कमल गुप्ता को दे दिया है। साथ ही अपने कोटे से हाउसिंग विभाग भी उन्हें सौंपा है। वहीं देवेंद्र बबली को पंचायत एवं विकास के साथ आर्कियोलॉजी एंड म्यूज़ियम विभाग आवंटित किए गए हैं। ऐसे में सरकार में पावरफुल मंत्री अनिल विज से एक विभाग वापस लिया गया है। गौर रहे कि इन दोनों मंत्रियों को मिलाकर अब हरियाणा कैबिनेट में कुल चौदह मंत्री हो गए हैं। इनमें भाजपा के मनोहर लाल मुख्यमंत्री की कुर्सी पर हैं तो वहीं जजपा के दुष्यंत चौटाला डिप्टी सीएम हैं। इनके अलावा जजपा के अनुपधानक मंत्री बने हैं। भाजपा के अनिल विज, कंवरपाल गुर्जर, मूलचंद शर्मा, संदीप सिंह, ओम प्रकाश यादव, जेपी दलाल, डॉक्टर बनवारी लाल, कमलेश ढांडा को मंत्री की कुर्सी पर हैं, तो वहीं निर्दलीय रणजीत सिंह चौटाला भी मंत्री पद पर हैं। नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा विभाग हरियाणा द्वारा किसानों को कृषि सिंचाई के लिए तीन एचपी से लेकर 10 एचपी तक के सौर ऊर्जा से चलने वाले पंप पिचहत्तर प्रतिशत अनुदान पर दिए जाने की योजना है। पहले आओ पहले पाओ के आधार पर तीन एचपी, पाँच एचपी, साढ़े सात एचपी व दस एचपी के लगभग आठ हजार छह सौ उनतीस सौर ऊर्जा से चलने वाले पंप पिचहत्तर प्रतिशत अनुदान पर हरियाणा राज्य के किसानों को दिए जाएंगे। ये सोलर पंप केवल उन्हीं किसानों को दिए जाएंगे जो सूक्ष्म सिंचाई जैसे टपका सिंचाई, फव्वारा सिंचाई विधि से सिंचाई करते हों या अपने खेत में जमीनी पाइपलाइन दबाकर सिंचाई करते हो। जो किसान ये सोलर पंप लगवाना चाहते हैं वे सरल हरियाणा पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। एक किसान को केवल एक ही पंप दिया जाएगा। चयनित किसानों को सौर ऊर्जा पंप कंपनी को वर्क ऑर्डर जारी होने के तीन महीने के अंदर अंदर उपलब्ध करवा दिया जाएगा। किसान अपने नजदीकी अंत्योदय सरल केंद्र या सीएससी केंद्र पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आवेदक का मोबाइल नंबर तथा बैंक खाता नंबर परिवार पहचान पत्र से लिंक होना अनिवार्य है। इसके अलावा किसान के पास पहले से बिजली के पंप का कनेक्शन नहीं होना चाहिए। पटवारी द्वारा प्रमाणित नवीनतम कृषि भूमि की जमाबंदी या फर्द, जिस किले में सोलर पंप स्थापित किया जाना है उसका नक्शा, खेत में सूक्ष्म सिंचाई प्रणाली जैसे टपका, फवारा, भूमिगत पाइपलाइन स्थापित हो का शपथ पत्र जो कि ऑनलाइन आवेदन के समय ही निकलेगा आदि अनिवार्य है। एक दिन में ओमिक्रॉन के 23 केस, जोधपुर, भीलवाड़ा और अलवर में भी एंट्री। राजस्थान देश में चौथे नंबर पर, जयपुर में कोरोना के 88 केस। राजस्थान में ओमिक्रॉन के साथ ही कोरोना के केस लगातार बढ़ रहे हैं। बुधवार को ओमिक्रॉन के 23 नए केस मिले हैं। जयपुर, सीकर, अजमेर और उदयपुर के बाद अब नए वेरिएंट ने भीलवाड़ा, अलवर और जोधपुर में भी दस्तक दे दी है। राजस्थान के सात शहरों तक नया वायरस फैल चुका है। अब तक प्रदेश में इस वेरिएंट से संक्रमित मिलने वालों की संख्या छियालीस से बढ़कर उनहत्तर पहुंच गई है। उधर पिछले चौबीस घंटे में अकेले जयपुर में कोरोना यानी डेल्टा के अठासी मरीज मिले हैं। राजस्थान ओमिक्रॉन केसों के मामले में देश में अब वापस चौथे नंबर पर पहुंच गया है। पूरे देश में अब तक इस वेरिएंट के 804 केस मिल चुके हैं। इनमें सबसे ज्यादा केस दो सौ अड़तीस दिल्ली में मिले हैं। वहीं महाराष्ट्र में एक सौ सड़सठ, गुजरात में तिहत्तर और राजस्थान में उनहत्तर केस पहुंच चुके हैं। इसके बाद केरल पैंसठ और तेलंगाना बासठ का नंबर आता है। राहत की बात यह है कि इन 804 में से 255 मरीज रिकवर भी हो चुके हैं। इकतीस हजार टीचर्स की भर्ती जनवरी में, रीट के साथ एकेडमिक इंडेक्स के मार्क भी जुड़ेंगे। मंत्री बोले विज्ञप्ति जल्द जारी होगी। राजस्थान में तृतीय श्रेणी के इकतीस हजार शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया जनवरी में आरंभ होने जा रही है। इसमें लेवल वन में सोलह हजार और लेवल टू में पंद्रह हजार पदों पर शिक्षकों की भर्ती की जाएगी। शिक्षा मंत्री बी डी कल्ला ने बताया कि पदों के क्लासिफिकेशन का काम अंतिम चरण में है। शिक्षा विभाग जनवरी में भर्ती की विज्ञप्ति जारी कर देगा। ऐसे में नए साल में सरकारी स्कूलों में शिक्षकों की कमी नहीं रहेगी। शिक्षा मंत्री ने कहा कि तैंतीस जिलों में रिक्त पदों के हिसाब से इकतीस हजार पदों पर भर्ती निकाली जाएगी। लेवल वन के लिए सिर्फ डीएलएड योग्यताधारी पात्र होंगे, जबकि लेवल टू के लिए बीएड योग्यताधारी आवेदन कर सकेंगे।
नए साल में पीएम मोदी 10 करोड़ किसानों के खाते में 20,000 करोड़ रुपए करेंगे ट्रांसफर। किसानों को नए साल पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बड़ी सौगात देने वाले हैं। 1 जनवरी को प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत वे किसानों को योजना की 10वीं किस्त जारी करेंगे। बता दें कि पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत अब तक किसानों के बैंक खाते में 1.6 लाख करोड़ रुपए ट्रांसफर किए जा चुके हैं। वहीं प्रधानमंत्री कार्यालय द्वारा जारी बयान में बताया गया है कि एक जनवरी दो हजार बाईस को दोपहर साढ़े बारह बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से होने वाले कार्यक्रम में पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत प्रधानमंत्री किसानों के बैंक खाते में पैसे ट्रांसफर करेंगे। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने आंगनवाड़ी वर्कर्स व हेल्पर्स को नववर्ष का तोहफा देते हुए उनके हित में कई महत्वपूर्ण घोषणाएं की है। मुख्यमंत्री ने 31 दिसंबर 2021 से आंगनवाड़ी वर्कर्स की रिटायरमेंट पर 1 लाख रुपए तथा हेल्पर को पचास हजार रुपए की राशि दिए जाने की घोषणा की है। इसके साथ ही मासिक मानदेय में सितंबर 2020 से चार सौ रुपए और सितंबर 2021 से साढ़े चार सौ रुपए की बढ़ोतरी करने और दो साल यानी वर्ष 2019-20 और 2020-21 का एरियर देने तथा कोविड नाइन्टीन के दौरान फ्रंटलाइन वर्कर्स के रूप में काम करने के लिए सभी आंगनवाड़ी वर्कर्स को एक एक हजार रुपए प्रोत्साहन राशि के रूप में देने की भी घोषणा की है। इस अवसर पर महिला एवं बाल विकास राज्य मंत्री कमलेश ढांडा भी उपस्थित रही। उन्होंने कहा कि आंगनवाड़ी केंद्रों में किसी भी आंगनवाड़ी वर्कर और हेल्पर को नहीं हटाया जाएगा। उन्होंने कहा कि आंगनवाड़ी वर्कर्स को भविष्य में आयुष्मान भारत योजना के तहत कवर किया जाएगा। इसके साथ ही प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के तहत दुर्घटना होने की स्थिति में दो लाख रुपए की राशि प्रदान की जाएगी। इस योजना के तहत बारह रुपए प्रति माह प्रीमियम का भुगतान राज्य सरकार द्वारा किया जाएगा। सभी आंगनवाड़ी वर्कर्स को विभाग की ओर से एक एक मोबाइल फोन भी दिया जाएगा ताकि वे पोषण ट्रैकर ऐप पर अपनी आंगनवाड़ी से संबंधित संपूर्ण डाटा रिपोर्ट ऑनलाइन अपडेट रखें। कैबिनेट बैठक में नई गाइडलाइन मंजूर। गहलोत बोले, नए साल का जश्न रात साढ़े बारह बजे तक ही, होटलों की बुकिंग कैंसिल नहीं होगी। राजस्थान में कोरोना यानी डेल्टा वेरिएंट और ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों को लेकर सीएम रेजिडेंस पर शुरू हुई कैबिनेट बैठक करीब पौने दो घंटे तक चली। इसमें कोरोना को लेकर नई गाइडलाइन को मंजूरी दे दी गई है। यह एक जनवरी से लागू होगी। फिलहाल गहलोत ने कहा है कि न्यू ईयर सेलिब्रेशन रात साढ़े बारह बजे तक कर सकेंगे। होटलों के पहले से हो चुकी बुकिंग को कैंसिल नहीं किया जाएगा। एसएमएस अस्पताल के डॉक्टर पी आर गुप्ता ने कहा, दाह संस्कार में बीस लोगों की लिमिटेशन करनी चाहिए। शादियों में दो सौ लोगों की बाध्यता करें, बाद में इसे चालीस करना चाहिए। गैदरिंग पर रोक लगनी चाहिए। नई गाइडलाइन में नाइट कर्फ्यू का समय बढ़ाने पर फैसले की संभावना है। अभी रात ग्यारह बजे से लेकर सुबह पांच बजे तक नाइट कर्फ्यू लगा हुआ है। नाइट कर्फ्यू को रात दस बजे से किया जा सकता है। एक्सपर्ट की भी राय है कि सख्ती की जानी चाहिए। नई गाइडलाइन में सरकारी दफ्तरों, बाजारों के लिए वैक्सीनेशन की डबल डोज वालों को ही एंट्री का प्रावधान गाइडलाइन में शामिल होगा। सार्वजनिक जगहों पर बिना मास्क निकलने वालों पर सख्ती की जाएगी। एक जनवरी से बिना मास्क वालों से सख्ती से जुर्माना वसूलने का प्रावधान किया जाएगा।
केंद्र सरकार का बड़ा फैसला, तीन सौ इक्यावन डिफेंस प्रोडक्ट के इंपोर्ट पर दिसंबर 2022 से रोक, देश में ही होगा इसका निर्माण। मंत्रालय के मुताबिक इन सभी प्रोडक्ट्स के इंपोर्ट को तीन स्टेज में बंद किया जाएगा। इस फैसले से 3000 करोड़ रुपए की फॉरेन करेंसी की बचत होगी। इसके साथ ही जारी एक और लिस्ट में 2500 ऐसे उपकरणों की जानकारी दी गई है जिन्हें अब पूरी तरह से भारत में ही बनाना शुरू कर दिया गया है। मंत्रालय ने बताया कि इन सभी डिफेंस प्रोडक्ट का इंपोर्ट अगले तीन साल में बंद किया जाएगा। पहले स्टेज में अगले साल दिसंबर तक एक सौ बहत्तर प्रोडक्ट का इंपोर्ट बंद किया जाएगा। इसके बाद दिसंबर 2023 तक नवासी उपकरणों का आयात खत्म किया जाएगा। सबसे आखिर में दिसंबर 2024 तक 90 प्रोडक्ट्स का इंपोर्ट पूरी तरह से बंद कर दिया जाएगा। सरकार इन फैसलों के जरिए आर्मी इक्विपमेंट के क्षेत्र में मेक इन इंडिया प्रोग्राम को बढ़ावा देना चाहती है। झांसी जंक्शन बना वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन, मोदी सरकार ने बदला नाम। चुनावी सीजन में भी उत्तर प्रदेश में नाम बदलने का सिलसिला जारी है। बुधवार को योगी सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया, जिसके तहत झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदल दिया गया है। अब ये रेलवे स्टेशन वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन नाम से जाना जाएगा। इसके लिए बाकायदा बुधवार शाम अधिसूचना भी जारी कर दी गई है। आने वाले दिनों में इस स्टेशन का कोड भी बदल जाएगा। वहीं राज्य सरकार के इस फैसले पर भी सियासत शुरू हो गई है। नाम बदलने के लिए मशहूर योगी सरकार ने स्टेशन बदलने के पीछे अपने कुछ तर्क भी दिए हैं। उनके मुताबिक स्टेशन का नाम बदलने से इलाके में पर्यटन की संभावनाएं बढ़ सकती हैं। इसके अलावा बुंदेलखंड इलाके में भी इसका लाभ देखने को मिलेगा। हालांकि राजनीतिक विशेषज्ञ इसे चुनाव के चलते लिया गया फैसला बता रहे हैं। कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के केस भारत में तेजी से बढ़ रहे हैं। अफ्रीका हेल्थ रिसर्च इंस्टीट्यूट की ओमिक्रॉन संक्रमित लोगों पर की गई रिसर्च में चौंकाने वाले नतीजे सामने आए हैं। इसके मुताबिक ओमिक्रॉन संक्रमण झेल चुके लोगों के शरीर में कोविड के किसी भी वेरिएंट से लड़ने की ज्यादा क्षमता तैयार होती है। इस रिसर्च के ट्रायल में पंद्रह वैक्सीनेटेड और अनवैक्सीनेटेड लोगों को शामिल किया गया, जो ओमिक्रॉन वेरिएंट से संक्रमित हो चुके थे। रिसर्च से पता चला कि ओमिक्रॉन संक्रमण के बाद शरीर में फिर से ओमिक्रॉन से लड़ने की क्षमता में चौदह गुना ज्यादा इजाफा होता है। वहीं घातक डेल्टा वेरिएंट के खिलाफ लड़ने की क्षमता में करीब चार दशमलव चार गुना का ज्यादा इजाफा होता है। वैक्सीन नहीं लेने वालों की तुलना में वैक्सीनेटेड लोगों की इम्यूनिटी का रिस्पांस बहुत ज्यादा अच्छा देखने को मिला है। वैक्सीनेटेड लोगों को अगर ओमिक्रॉन का संक्रमण होता है तो उनकी इम्यूनिटी को और भी ज्यादा बूस्ट मिलता है, इसलिए फुली वैक्सीनेटेड होना बहुत ही जरूरी है। शेयर बाजार अपडेट, सेंसेक्स इक्यानवे पॉइंट गिरकर सत्तावन हजार आठ सौ छह पर बंद, वहीं एसबीआई और आईटीसी एक एक परसेंट टूटे। शेयर बाजार में गिरावट का दौर रहा। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज यानी बीएसई का सेंसेक्स इक्यानवे पॉइंट गिरकर सत्तावन हजार आठ सौ छह पर, जबकि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी उन्नीस अंक टूटकर सत्रह हजार दो सौ तेरह पर बंद हुआ। एसबीआई और आईटीसी के शेयर एक एक परसेंट टूटे। इसके तीस शेयर में से बारह स्टॉक बढ़त के साथ बंद हुए, जबकि अठारह शेयर गिरावट में रहे। बढ़ने वाले प्रमुख शेयर में IndusInd bank, doctor Reddy, Bajaj finance, Reliance और सन फार्मा रहे। गिरने वाले प्रमुख शेयर में power grid, Infosys, HDFC bank, Tata steel, Kotak bank, Airtel और एक्सिस बैंक तथा एनटीपीसी रहे।
पाँच जनवरी को भारत में गर्दा उड़ाने आ रहा है 50 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा वाला धांसू स्मार्टफोन, फीचर देख हो जाएंगे खुश। चीन के स्मार्टफोन निर्माता कंपनी वीवो भारतीय मार्केट में 5 जनवरी को वीवो V23 5G smartphone को लॉन्च करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। वीवो के इस नए स्मार्टफोन को लेकर अब तक कई लीक रिपोर्ट सामने आ चुके हैं। वीवो V23 5G में छह दशमलव चार चार इंच का एमोलेड डिस्प्ले होगा, जो फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन और नब्बे हर्ट्ज रिफ्रेश रेट प्रदान करेगा। यह डायमेंशन 920 चिपसेट वाला भारत का पहला स्मार्टफोन हो सकता है। डिवाइस आठ जीबी रैम और एक सौ अट्ठाईस जीबी व दो सौ छप्पन जीबी के साथ भारत में दस्तक दे सकता है। इसके अलावा स्मार्टफोन में पावर बैकअप के लिए 4200 यानी बयालीस सौ एम एच की बैटरी दी जा सकती है। वहीं 44 वाट फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। रिपोर्ट्स की माने तो स्मार्टफोन में सेल्फी और वीडियो कॉलिंग के लिए 50 मेगापिक्सल प्राइमरी कैमरा के साथ 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस शामिल किया जा सकता है। इसके अलावा स्मार्टफोन के बैक पैनल में चौसठ मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा दिया जा सकता है। यह एंड्रॉइड 12 ओएस और फनटच ओएस 12 के साथ आ सकता है। लीक रिपोर्ट्स की माने तो स्मार्टफोन की कीमत छब्बीस हजार रुपए से लेकर उनतीस हजार रुपए के बीच होने की संभावना है, लेकिन असल कीमत कितनी होगी इसकी जानकारी लॉन्चिंग के बाद सामने आएगी।